जय श्री राम। प्रिय मित्र, भगवान भोलेनाथ के भाव को प्राप्त करने के लिए श्री राम आधार शांति केंद्र से जुड़ जाएं, जहां से आप वे सभी भाव प्राप्त कर सकते हैं जिसके बस में भगवान खुद रहते हैं। यह आपके मित्र का निजी अनुभव है। जय श्री राम। जय श्री राम, जय श्री राम। बाबू राम जी अवन सिंह भैया।
जी गुरु जी गुरु जी के चरणों में राम जी का प्रणाम स्वीकार हो गुरु जी।
बतावे कोनो जिज्ञासा बा?
जी गुरु जी।
बताओ।
जिज्ञासा ई बा गुरु जी कि आपके माध्यम से जब धर्म रस सुना
जी।
तो उम्मा देखा प्रभु विभीषण के सारी बातें बताए बान।
जी।
हाँ, तो धर्म रस जब सुना तो गुरु जी आपके जन धर्म बा, जैसे ब्राह्मण कुल के धर्म बा, तो सारी व्यवस्था आपने देखा गुरु जी।
अनुभव में आगा?
हाँ गुरु जी।
चल, प्रभु का बहुत बड़ी कृपा बा राम जी भैया।
कि गुरु जी में तो अपने धर्म का पूर्ण पूर्ण पालन बा।
और तई आपका अनुभव बा।
जी गुरु जी।
आप जौन भी बोला खाली सत्य और अपन अनुभव बोला भैया।
ये सत्य अनुभव बा गुरु जी कि अपने धर्म का पालन सही सही गुरु जी कर रहा बा, तनको माँ यहाँ भ्रम में नहीं बा।
तो ये आपका अनुभव बा और का अनुभव बा?
जी गुरु जी। और दूसरी बात ये गुरु जी की संत के चरित्र जब सुना तो सारी व्यवस्था में बा।
कौन संत का चरित्र जौन श्री राम जी वर्णन करे बान?
जी गुरु जी। उम्मा गुरु जी अष्टांग श्लोक बा, रुद्राष्टक आठों श्लोक जब पढ़ा अर्थ सहित तो सारी व्यवस्था आपके अंदर बा गुरु जी।
रुद्राष्टक जी। तो उनमें कोनो उदाहरण देके बतावो।
हाँ, जैसे गुरु जी उम्मा उदाहरण ये बा, चेष्टा रहित निरीहम बान आप। कौनो चीज
यानी धन वंश चेला आश्रम
कोई नहीं तो दूर दूर तक तो समझ ना ओके तो काट रहा बान गुरु जी। ओ
दरअसल राम जी भैया ने ई भगवान का ऐसा चरित्र बा कि वो आपके यहाँ रही न तो वो जीव के पास पहुंचबा न करी।
गुरु जी ये अनुभव में गल कि आप काला माया से एकदम परिवान काहे से हमेशा जब से सानिध्य मिला तब से धन वंश नाम के हमेशा काट रहा बान।
ई दरअसल शोध से निकला कि धन, वंश और कीर्ति के कामना ई मोह से, मोह के बीज से उत्पन्न हुआ भ्रम बा। जैसे मनुष्य के ऐसा लगता कि ई कुल प्राप्त हो जाई तो हम अमर हो जाब।
जी गुरु जी।
ई भ्रम बा।
हाँ, पहले यह रहबे किया गुरु जी। जब आपके सानिध्य मिला तो भ्रम ये सब दूर होगा।
ठीक न? तो प्रभु के कृपा से यहाँ भी जब अनुभव में आयल तो फिर एकर बदे प्रयास अपने आप बंद होगा, एके कुछ करे के पड़ा ना।
नहीं गुरु जी। यही से गुरु जी साढ़े छः वर्ष होगा, जरा सा यहाँ भार नहीं बा। इस समझ में आगा गुरु जी की जहाँ पवित्र भाव बा वहाँ भार तो होए के कोनो प्रश्न नहीं बा।
जी।
ये अनुभव चला गया गुरु जी।
तो अभी और का आपका भाव बा, का चाहता है ये बताओ।
यह भाव बा गुरु जी की जन प्रभु के कृपा से होला, ये जनता के बीच में गुरु जी सरल भाव से।
मने ऐसा ऐसा दिव्य तत्व जौन मात्र श्री शिव जी और श्री राम जी के कृपा से ही होला।
जी गुरु जी।
ई तत्व आपका भाव बा कि जगत में पहुंच जाए।
हाँ। हाँ गुरु जी, सरल भाव में स्पष्ट हो जाए तो उसे कल्याण।
जय श्री राम, जय श्री राम। प्रिय मित्र, आज 9 जून 2024 ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि है और कल गणेश जी का दिन है। तब तक यह जो अनुभव है वह आपके पास पहुंच जाएगा। जैसा कि इसके पिछले वाले वीडियो में ही यह बात स्पष्ट कर दिया गया कि जगत की प्रत्येक स्त्री एवं पुरुष के अंतःकरण में श्री सीताराम जी प्रत्येक क्षण विराजमान हैं।
तो अब जो भी वाणी प्रकट होगी वह धरती के प्रत्येक स्त्री पुरुष को, पुष्कर भाई, सीताराम जी की मूर्ति अनुभव करके ही हो रही है और अंतर्यामी रूप से परमात्मा सबके हृदय में है। तो उस परमात्मा का अनुभव कोई भी मनुष्य कैसे करेगा? तो उसके लिए भाव ही एक माध्यम है, जिस माध्यम से धरती का प्रत्येक मनुष्य आत्मा राम का अनुभव कर सकता है। और वास्तव में यही तो मनुष्य जन्म एवं जीवन का परम लक्ष्य है, भगवान के भाव को प्राप्त कर लेना। यह श्रद्धा का पहला घटक है, the very first component of reverence. और एक घटक को धारण करने वाला इस व्यवहार जगत में, जिसमें धर्म गुरु, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री अनेकों प्रकार के स्वरूप हैं, लेकिन पहला घटक धारण करने वाला एक भी स्वरूप नहीं है। बात भक्ति के नाते ही हो रही है, फिर भी यदि किसी को लगता है कि वह श्रद्धालु है तो वह बात को खंडित कर भी सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपके इस मित्र को यह अनुभव कि श्री सीताराम जी प्रत्येक स्वरूप में है, यह 14 जनवरी 2014 को ही हो गया, यानी 10 वर्ष के ऊपर हो गया, साढ़े दस वर्ष कह ले, जनवरी से जून, ठीक।
आज आप इस रहस्य को, रहस्य यानी स्पष्ट, और कुटिल हृदय वाले इसको कहते हैं बहुत बड़ा रहस्य की बात कर रहे हैं, लेकिन रहस्य का वास्तविक अर्थ होता है स्पष्ट। करोड़ों करोड़ भगवान के भाव यहाँ पर है, लेकिन यह सभी भाव भगवान के हैं, इस शरीर का नहीं, क्योंकि यह शरीर प्रभु श्री राम जी के अनुसार मात्र एक ही लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रभु के कृपा से किसी जीव को प्राप्त हुआ है और इसका कार्य ही है साधन धाम अमोक्ष कर द्वारा। अब यह परम लाभ आपके इस मित्र को प्राप्त हो चुका है। तीन लोक चौदह भुवनों में डॉक्टर रविशंकर पांडे को अब कुछ भी नहीं चाहिए, यहाँ तक कि ब्रह्मा जी की मान्यता भी नहीं चाहिए। स्वर्ग सूखी हड्डी के बराबर हो गया। देवी देवता ऋषि मुनि या स्वर्ग के राजा इंद्र का भी पद नहीं चाहिए। तो मित्र, ऐसा क्यों? वह इसलिए कि परमात्मा का अनुभव हो जाने पर इस जगत में कुछ प्रयोजन हो ही नहीं सकता। प्रभु श्री राम जी कृष्णा अवतार में अर्जुन जी को उपदेश देते हुए तीसरे अध्याय के अठारहवें श्लोक में, श्रीमद्भगवद्गीता के तीसरे अध्याय के अठारहवें श्लोक में इस ज्ञान को जनमानस के लिए प्रकट कर चुके हैं। तो और यह अपना अनुभव है। मूल चीज है कि यह अनुभव की वस्तु है। किसी की पत्नी इनको स्वामी जी कहे या कोई भी नारी हो, यहाँ तक कि लक्ष्मी जी स्वतः क्यों न हो, डॉक्टर रविशंकर पांडे को स्वामी जी कहें, इसकी कल्पना एक श्वास में भी इस बुद्धि में संभव ही नहीं है। यह कैसे हुआ, यहीं से बात का शुभारंभ कर देते हैं। यह श्रद्धा स्वरूपा माता पार्वती जी की मैया, हिमाचल जी की पत्नी माता मैना जी की बाड़ी है। जब शिव जी के साथ विदाई कर रही थी तो अपना बेटी समझ करके, शरीर से जो जीव उत्पन्न होता है उसको लोग बेटा और बेटी समझते हैं, यह तो सभी जानते हैं। तो वह श्रद्धा स्वरूपा मैया पार्वती जी की माता मैना जी अपने पुत्री को विदाई के समय उपदेश दे रही है कि करहूँ सदा शंकर पद पूजा, और नारी धर्म पति देवन दूजा। कहती है कि अब श्री शिव जी के चरणों की सेवा आदर के साथ करना बिटिया, क्योंकि नारी के लिए पति के अलावा कोई देवता इस पूरे सृष्टि में होता ही नहीं। कलयुग का प्रभाव है। ज्यादातर माताएं पति माने क्या, माई फुट, <laughs> कुछ गुण ही नहीं रही है। तो खैर, यहाँ पर बात को आगे और बढ़ाएं, उसके पहले यह धरती पर जितनी नारियां हैं, माता, बहन, बेटी और मौसी, नानी के रूप में जितनी भी नारियां हैं, चाहे वह किसी वर्ण की हो, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, आपके इस मित्र के लिए प्रत्येक नारी सीता जी और प्रत्येक मनुष्य राम ही है। उमा शंकर जी ही है और गणेश जी तो सबके हृदय में बैठे हैं। ये पांचों व्यवस्था ऐसा कोई धरती पर रूप ही नहीं है जिसके अंतःकरण में न हो। तो धरती के सभी नारी वर्ग से यह भाव कि आप पार्वती जी और सीता जी की मूर्ति ही हैं, बस इतने भाव से ही इस बुद्धि का तार जुड़ा है। आपके रूप से, आपके गर्भ से, आपके स्तन से और आपके भग से डॉक्टर रविशंकर पांडे का अब किसी युग में, किसी कल्प में, किसी क्षण के लिए भी संबंध नहीं हो सकता। तो मित्र, जिसकी आवश्यकता ही न हो उसे पार्वती और सीता जी का सम्मान प्रदान करना यह भगवत कृपा है। इसलिए जगत की कोई नारी उद्वेदित न हो, क्योंकि यह लीला स्थली परम लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कभी भी जो दुष्ट और दुख रूप माया है, वह एक क्षण के लिए भी अवसर देने वाली नहीं है। किसी साधु के पास गए या मंदिर में गए तो वहाँ भी खाली बस लालच, सुख संपत्ति घर आवे, सुने होंगे। और यहाँ इंद्रिय सुख, संपत्तियां और घर, तीनों का किसी श्वास में स्थान ही नहीं है। कहेंगे क्या बात हुई पांडे जी, या पांडे जी क्या डॉक्टर पांडे, ये क्या बात हुई? सो यहाँ पर प्रभु श्री राम जी का वह ज्ञान अंतःकरण में प्रवेश हो चुका है। आप लोग भी अगर प्रवेश करा सके तो करें कि ये ही तन कर फल विषय न भाई, अस्वर्ग स्वल्प अंत दुखदाई, स्वर्ग स्वल्प अल्प थोड़े समय के लिए। अगर बहुत धर्म के मार्ग पर चले हैं तो मरने के बाद स्वर्ग मिल जाएगा, वो भी जब तक आपका धर्म का पावर रहेगा उतना समय फिर आना पड़ेगा इसी मृत्यु लोक में। धरती पर यह बात जिस भी स्त्री पुरुष को अनुभव में आ जाएगा, उसका स्वर्ग तक का प्रयोजन तो उसी क्षण समाप्त हो जाएगा। यह अनुभव है। जैसे आपके इस मित्र के लिए स्वर्ग सूखी हड्डी के बराबर हो गया, तो स्वर्ग तक पाने के लिए अब आपके मित्र रविशंकर को कुछ करना ही नहीं रहा। तो मित्र, अब इससे अनुभव कर सकते हैं कि यह व्यवस्था बिल्कुल अलग है। और इस मुख से क्या कहा जाए, अब तो देखिए, मिलेनिन की सिंथेसिस भी बंद हो गई। इस शरीर के माध्यम से किसी भी कर्म के फल स्वरूप तीन लोक चौदह भुवन में इनको कुछ चाहिए ही नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। सपने में भी जागते हुए की बात ही क्या, स्वप्न में भी कोई इनको माने, इसकी कल्पना ही समाप्त हो गई वीरेंद्र भाई। आसक्ति यानी किसी रूप से लगाव, प्रमाद यानी मनोरंजन, विनोद यानी हंसी मजाक, इन तीनों का कहीं स्थान ही नहीं रहा। तो यह जो भाव आप अनुभव कर रहे हैं, यह किसी स्वार्थ, मोह, माया और आसक्ति की प्रेरणा से नहीं प्रकट हो रहा है। आपको सीताराम जी की मूर्ति अनुभव करके प्रकट हो रहे हैं। स्मृति यह सबसे छोटकी माया है। अविद्या का सात स्तर है, उसमें सबसे नीचे स्मृति की मैं ऐसा काम करूं कि हमारे लिए एक स्मृति का रूप बन जाए, लोग हमको पूजनीय, वंदनीय, सम्मानीय, माननीय समझे मरने के बाद भी। और दिव्य शोध से निष्कर्ष निकला कि जहां तक सम्मान की सीमा है, वहां तक वह जो सम्मान किसी मनुष्य को किसी स्तर पर प्राप्त होता है, यह मात्र अभिमान का भोजन है। जिसको जितना सम्मान मिलेगा उसका उतना ही घमंड बढ़ेगा। और जो नीच प्राणी है, माने नीच यानी जो विषयों में लिप्त है, चाहे वह ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र किसी भी कुल का हो, इनको तो सम्मान मिल जाने पर ये आप ही को काट डालेंगे। यह भी अनुभव है मोहिनी वृत्ति के कारण। इनको भी जान से मारने का प्रयास किया गया था भुवनेश्वर में।
खैर, अब इस शरीर के साथ इस धरती पर किसने क्या किया, किसी के कर्म से, स्वभाव से, अब आपके इस मित्र के बुद्धि का कोई भी तार जुड़ा नहीं है। और इसमें सबसे अच्छी बात तो यह है कि पूरे धरती पर ऐसा एक भी मनुष्य नहीं है राजकुमार भाई जिसके प्रति आपके इस भाई के अंतःकरण में एक श्वास में भी क्रोध हो, रोष, मक्खी बैठ जा रही है बार बार। हरि ओम हरि ओम। ठीक, तो रोष का अंत हो गया और काम क्रोध पर विजय प्राप्त कर लेना यह तो अच्छी बात है। तीन लोक चौदह भुवन में कुछ पाने की कामना नहीं रही, सम्मान चाहिए नहीं, और कोई अगर अपमान करता है तो सम्मान और अपमान के दोनों के सीमा के बाहर यह बुद्धि आ गई है तो उस अपमान का भी कोई संबंध यहाँ नहीं रहा। जन्म मरण का चक्र समाप्त हो गया। माता सावित्री देवी ही इस जीव का अंतिम माता जी रही। श्री पिताजी पंडित श्री शिवबली पांडे जी ही इस सृष्टि चक्र में अंतिम पिता और आपके इस मित्र के लिए भगवान भोलेनाथ की मूर्ति रहे। अब धरती का प्रत्येक मनुष्य नवीन कर्म करने के लिए परम स्वतंत्र है। आप भी अपने माता पिता को मैया पार्वती और शिव जी की मूर्ति मान ले तो उसमें चमड़ा, मांस और रक्त पर आधारित यह कूटनीति जिसे आप संविधान कहते हैं, जिसे वास्तव में जो चमरौट है, पूरे विश्व का संविधान ही चमरौट। चमरौट समझ रहे हैं ना, चमड़ा, मांस और रक्त, इस पर आधारित जो कपट जाल है, जिससे अब इनका कोई संबंध नहीं रहा।
और इसमें नाराज होने की बात नहीं है, क्योंकि विशेष दिव्य शोध से यह निष्कर्ष निकला कि जिस भाव में, जिस कर्म में श्री शिव जी का आधार न हो, वह भाव और कर्म किसी भी मनुष्य के लिए व्यर्थ है। चाहे वह थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी का खोज करने वाले आइंस्टाइन रहा हो, चाहे theory of exact and opposite reaction for an action of Newton यह थ्योरी रहा हो, चाहे survival for the fittest theory of Darwin. अब इन तीनों मूर्ति का कोई स्थान ही नहीं रहा। तो झगड़ा करने की बात नहीं है, मूल चीज है कि जिस मार्ग पर चलकर आप मनसा वाचा कर्मणा पवित्र भाव को न प्राप्त कर सके, उस सिद्धांत का कोई भी अस्तित्व ही नहीं रहा। तो मित्र, आपका यह मित्र व्यवहार जगत के बिल्कुल बाहर है। श्री शिव जी को संपूर्ण श्वास ही समर्पित कर चुका है। तो आप श्री शिव जी की मूर्ति है, यही समझ के बात हो रही है। आपके रूप से, नाम से, आपके कर्म से इनका कुछ भी संबंध नहीं है। तो कुछ दिन पहले हरिजन कुल में उत्पन्न हरिश्चंद्र जी आए थे। तो बोले कि गुरुजी, आपका जो भाव है वह हमेशा एक ही बना रहता है, कभी उदासी आपके चेहरे पर दिखी नहीं, इसका क्या कारण है? तो उसके लिए एक वीडियो अलग से बना दिया गया है, जो कि इस वीडियो के साथ लिंक कर दिया जाएगा। तो मित्र, जब कोई सृष्टि में बीज उत्पन्न होता है तो जब तक उसका निर्मूल न हो वह सृष्टि चक्र में चलता रहता है। तो 1989 में श्री लक्ष्मण जी का चरित्र रामलीला में इस शरीर के माध्यम से हुआ था। तो उसी समय इस आपके इस मित्र के अंतःकरण में बीज बैठा क्या बीज था? कि धरनी धामु धन पुर परिवारू और सरग नरक जहाँ लगी व्यवहारू। देखिए सुनिए देखिए सुनिए, गुनिए मन माही, मोह मूल पर मारथ नाही। यह ज्ञान प्राप्त हो गया था कि धरती, घर, धाम माने घर, पुर, गांव, परिवार, धरनी धाम पुर परिवारू, और सरग नरक जहां लगी व्यवहारू, यानी जहां तक व्यवहार चल रहा है, यह है क्या? मोह यानी अज्ञान, मूल अज्ञान का जड़ है, इसका वास्तव में कोई अस्तित्व है ही नहीं। अब यह निर्मूल हो गया। 89 से 11 साल उधर और 2024 चल रहा है तो 24 इधर, यानी 35 साल, क्या उसको 25 साल ही रखिए, 25 साल पहले ही यह निर्मूल हो गया। क्योंकि मोह हमेशा जीव को अंधा किए रहता है। स्वार्थ जहां रहेगा वहां विरोध होगा, और जहां मोह का अंश रहेगा, मोह आप लोग जानते होंगे, मोह लगता है ना सबका, यहाँ तो मोह का कहीं प्रश्न ही नहीं रहा। अब मनोरंजन के लिए तो कोई बात हो नहीं रही है, फिर भी भाव आया कि यह वाणी प्रकट कर दे, बलम मोर भैल निर्मोहिया, हे राम हम का करी। <laughs> तो कोई बात नहीं। <clears throat> तो मोह यह भाई भरत जी का ज्ञान है।
मित्र, धरती पर कोई भी मनुष्य हो, जिस भी वर्ण धर्म आश्रम में रहता हो, हर मनुष्य का मन बुद्धि एवं शरीर सेवक है और उसकी आत्मा ही उसका स्वामी है। और आपके इस मित्र के बुद्धि में यह अस्थाई भाव हो गया कि आत्मा परमात्मा श्री कृष्ण भगवान और श्री राम जी में अंतर ही नहीं है। अब धरती पर जितने संप्रदाय हैं उसमें इस भाव को धारण करने वाला विश्व का एक भी मनुष्य नहीं है, क्योंकि यह हो ही नहीं सकता। आसक्ति रहित परमात्मा और आपकी आत्मा एक ही है। और यह जो आत्म तत्व है यह हमेशा तीनों गुणों से निर्लिप्त रहती है। इस बात का ज्ञान प्रभु श्री राम जी कृष्णा अवतार में तेरहवें अध्याय के श्लोक संख्या एक इकतीस से तैंतीस के बीच में कर चुके हैं। इकतीस, बत्तीस और तैंतीस। तो आप जिस क्षण अपने मन बुद्धि शरीर को सेवक बनाएंगे, उसी क्षण से आप मनुष्य का जीवन शुरू कर सकते हैं। अभी पचासवां साल इस शरीर का चल रहा है, लेकिन निष्काम भाव वाला इस जगत में जितने भी संप्रदाय उत्पन्न हुए हैं विगत छह हजार वर्षों में, इस भाव को धारण करने वाला उसका फाउंडर नहीं मिला। इसलिए आपके मित्र के बुद्धि में जितने भी संप्रदाय हैं सभी मात्र पाखंड हैं। परेशान होने की जरूरत नहीं है। किसी भी संप्रदाय का रिप्रेजेंटेटिव हो, अगर अभिमान से मुक्त होकर के अपने आप को प्रमाणित करना चाहे तो बाबू राम जियावन सिंह जी की सहमति लेकर सन्मुख हो सकता है। यहाँ पर दो चार छः महीने में कभी-कभी कोई आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर यह जो आसक्ति दोष है इसको लोग मूढ़ बुद्धि के कारण प्रेम समझ रखे हैं, और यह मूढ़ बुद्धि का प्रवाह प्रचंड रूप ले चुका है। नारी सशक्तिकरण, यह विध्वंसकारी तरंग पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त है और यहाँ आसक्ति का तो कोई प्रश्न ही नहीं उठता। इसलिए यह चरित्र ही आपके समाज से बिल्कुल अलग है। गणेश साहनी, जो कि इसी श्री राम आधार शांति केंद्र पर श्रीमद्भगवद्गीता का पाठ सुनने के लिए संकल्प किया और उसको पूरा गीता का पाठ भी सुनाया गया। उसने बताया कि गुरुजी आपको इस संविधान में समाज का अंग नहीं मानते, तो इनको तो अब किसी की मान्यता ही नहीं चाहिए, फिर भी एक आधार कार्ड बन गया है। R I R T O Pushkar भाई के तरफ से, उनके सहयोग से ड्राइविंग लाइसेंस भी बना हुआ है। तो मित्र, आप इतना जान लें सीधा सीधा, जैसा कि शुरू में बताया कि स्पष्ट बात यह है कि इनका मन बुद्धि शरीर सेवक है और श्री राम जी ही इसके स्वामी हैं। ब्रह्मा विष्णु महेश जी से भी अब इनको कुछ भी प्राप्त करना शेष नहीं रहा। श्री शिव जी की कृपा है, इसलिए यह अनुभव आप तक पहुंच जा रहा है। आप अपने मन बुद्धि शरीर को सेवक बनाएं न बनाएं, वैसे इस वाणी का प्रयोग धरती पर सब करते हैं कि सेवक को सेवा का मौका दीजिए, लेकिन बिल्कुल याद रखिए स्पष्ट रूप से कि सेवक भाव में प्रतिष्ठित पूरे धरती पर व्यवहार जगत में एक भी मूर्ति नहीं है। तो कहेंगे पांडे जी आप मुझे बता दीजिए, मैं पहला पुरुष या स्त्री बनना चाहता हूँ धरती पर, ऐसा मैं क्या करूँ कि मैं वह सेवक बन जाऊं इस सृष्टि में? तो करना कुछ नहीं है, बहुत सरल बात है कि अपने ही आत्मा के समान हर रूप में एक परमात्मा ही निवास कर रहे हैं। तो अपने अंतःकरण में संकल्प ले लीजिएगा कि अब हमको एक भी मनुष्य से रोष नहीं रखना है, पहला काम। और हर एक रूप रज, वीर्य और वासना से ही उत्पन्न है।
लल्लन दुबे जी जो संपूर्ण श्री रामचरित मानस का ज्ञान आपके इस मित्र को प्रदान किए हुए कोई और नहीं, बड़ी दीदी सुदामा दीदी का बड़ा पुत्र लल्लन दुबे ही हैं। तो लल्लन दुबे जी बताए कि मम्मा, थोड़ा उन्हीं के टोन में बोल रहे हैं, मम्मा बताओ ताई, ए धरती पर एको मनई नाई बैन जे की नारी के देवी समझ के शादी करत हो, सब अपने काम के चक्कर में कर रहा बा कि ऐसे कहते हुए फिर ऐसे अपना मुँह, तो इनको उसी क्षण अनुभव में आ गया कि पाप परायण सब नर नारी, कि युग का ऐसा प्रभाव है कि झूठ का आश्रय हर कोई लेने लगा, अंदर नहीं है फिर भी उपदेश कर रहे हैं लोग। ठीक, तो आज तृतीया तिथि है, तो तीन के जोड़ से तीन, तीन छः, तीन नौ, नौ से होता है नौटंकी। तो इन नौ का जो स्पष्ट ज्ञान है वह जान ले संक्षेप में कि यह संपूर्ण सृष्टि ही तीन गुणों का विस्तार है। तीन गुण क्या है? सतो, रजो और तमो। सबसे नीचा वाला जो इसमें भी ऊंच नीच है, वैसे फंसाने फंसाते तो है तीनों, और आपके मित्र की बुद्धि इन तीनों गुणों के बाहर आ चुकी है, क्योंकि यहाँ फंसने और फंसाने वाला सोच रहा ही नहीं। तो गुण पर आए उसके पहले जान लें कि राग, रोष, ईर्षा, मद और मोह, इन पांचों का स्वप्न में भी स्थान न हो, एक श्वास में भी, तब तो आप सेवक बन जाएंगे। अगर आपका किसी भी श्वास में रोष का एक भी कण है तो फिर आप सेवक भाव के अधिकारी नहीं हैं।
और आपका यह मित्र इन तीन गुण, तीन अवस्था, तीन ब्रह्म, नौ के बारे में स्पष्ट ज्ञान आप तक पहुंचा दे। उसके पहले यह जान लें कि आपका यह मित्र उपदेश, अधिकार और आज्ञा तीनों के बाहर है। अब इनको किसी को उपदेश करना रहा नहीं। और आदिशक्ति सीता जी का स्थान प्रोफेसर प्रकाश चंद्र सुपकार जी के पत्नी को दे दिए। तो अब किसी स्त्री के तरफ आंख उठा करके ऐसे देखने का भी अधिकार नहीं रहा। और शुरू में ही बता दिए कि नारी के गर्भ, स्तन, भग और रूप से अब इनका कुछ भी संबंध नहीं रहा। तो तीन गुण की बात करें, उसके पहले जान ले कि ऐसा हुआ कैसे। तो मित्र, जो मनुष्य मित्र होंगे पुरुष, उनको तो यह सब भाव जान करके अच्छा लगेगा कि पांडे जी बड़ा बड़ा अच्छा हुआ जो कि आप मुक्त अवस्था को प्राप्त कर लिए। लेकिन एक सृष्टि में एक बड़ा विशेष नीति है कि नारी न मोह अनारी कै रूपा। एक नारी स्त्री किसी स्त्री का रूप देख करके कभी प्रसन्न नहीं होती, बल्कि अपने ही ब्यूटी पार्लर में जा करके उससे भी सुंदर बनने का प्रयास करेगी। लेकिन वह सुंदर है, वह वो मानने को कोई नारी तैयार नहीं होगी। तो इन्होंने क्या किया कि माता जी को ही अपने हृदय में बैठा लिए। अब माता सावित्री देवी परम धाम में स्थिर हैं, इस हृदय में स्थिर हैं, इसलिए अब किसी नारी के रूप को देख करके तो इनके मन का, मन पर प्रभाव पड़े, यह सभी नारी इसी क्षण अपने दिमाग से निकाल के फेंक दें। कहेंगे, पांडे जी आप बहुत बोल रहे हैं, आपको पता है विश्वामित्र जी भी पिघल गए। तो कोई बात नहीं माता जी, अब डॉक्टर रविशंकर पांडे विश्वामित्र जी का भी पद नहीं धारण करने वाले हैं, गुरु वशिष्ठ का भी पद धारण करने वाले नहीं हैं, ये रघुकुल का पुरोहिती भी नहीं स्वीकार करेंगे।
कहेंगे क्या बात हुई, आप ब्राह्मण हैं? ब्राह्मण हैं तो क्या हुआ? गुरु वशिष्ठ जी बता दिए कि ये यजमानी का काम बड़ा मंदा होता है। वो तो गुरु वशिष्ठ जी कहे कि वो तो हमारे पिता ब्रह्मा जी कहे थे कि यहाँ पर परमात्मा का अवतार होगा, यहीं से कल्याण होगा, इसलिए मैंने रघुकुल का यजमानी संभाला। तो जब मंदा काम कौन करना चाहेगा? कोई नहीं करना चाहेगा। तो कुल मिलाकर के आप यह समझ लें कि यह आपका मित्र है, लेकिन आप स्वप्न में भी इनको एक क्षण के लिए स्मरण करें, यह भाव इस बुद्धि में नहीं है, क्योंकि वह स्मृति रूपी माया है और हर बात तो हर कोई नहीं समझ सकता। लेकिन तीन गुण तीन अवस्था क्या है? तो तीन गुण में है सतो रजो तमो, और ये तीनों बनियौटी करते हैं व्यवहार। अब आप अपने भाव का परीक्षण स्वतः कर लीजिएगा। यह अज्ञान यानी मोह, निद्रा, आलस्य, अप्रकाश, अप्रवृत्ति, प्रमाद यानी मनोरंजन, ये सब तमो गुण की अनेकों वृत्तियां हैं और यह जीव को अधोगति में ले जाती हैं। माने अभी आप मनुष्य हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, इनका त्याग नहीं करेंगे तो कुत्ता बिल्ली बनने में देर नहीं लगेगी, अधोगति में चले जाएंगे। और इसके ऊपर जो है रजोगुण, जिसमें ऐसा भाव रहता है कि जगत मुझे माने, मुझे श्रेष्ठ समझे, ऐसा कार्य जो अहंकार और आसक्ति के प्रभाव से होते हैं। माने जो मनुष्य अपने इस शरीर को ही सर्वस्व की भांति मान लिए हैं कि जन्म से मृत्यु के बीच में जो यह शरीर है यही सब कुछ है, इसके पहले न तो मैं था, न तो आगे रह जाऊँगा। अरे मर गया आदमी तो कौन जानता है किसका क्या हुआ, लेकिन ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर स्पष्ट ज्ञान यह है कि जातस्य ध्रुवो मृत्यु ध्रुवम जन्म मृतस्य च, यानी जिसकी मृत्यु, जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है, यह तो आप भी जानते हैं। लेकिन यह परमात्मा की अच्युतम वाणी है कि जो मर गए उनका जन्म भी निश्चित है। कहेंगे ऐसे ये क्या बात हुई, परमात्मा निर्दयी है, हमको फंसा फंसा के मार क्यों रहे हैं? तो फंसा फंसा के मार नहीं रहे हैं परमात्मा। परमात्मा का तो साफ है कि विभू भाव से श्री शिव जी सबके हृदय में हैं। इस भाव को आप धारण कर लें, अपने मन बुद्धि शरीर को सेवक और श्री शिव जी को जो प्राण के दाता हैं उनको स्वामी बना लें, आपका वही जन्म परमानंद को प्राप्त कर लेगा। लेकिन अगर आप अपना मनमानी आचरण करेंगे रामराज भाई, तो उसमें गोलू बच्ची, फिर डॉक्टर रविशंकर पांडे क्या कर सकते हैं? ठीक, तो रजोगुण अहंकार और आसक्ति के प्रभाव से, तो जैसे अगर आप इनको विश्वास कर ले तो सीधे जान ले कि जब ये बता दिए कि सीताराम जी की आप मूर्ति ही हैं, हैं तो हैं, तो फिर यह शरीर से आपका जो स्वरूप है वह बिल्कुल अलग है। यह शरीर तो मात्र साधन है। अब यह मत है जिसको निर्वाचन आयोग में कोई मानने वाला नहीं है, क्योंकि निर्वाचन आयोग की रचना चमड़ा, मांस और रक्त पर आधारित है। तो इनके यहाँ मतदान पहचान पत्र भी है और इनका मत लेने वाला जगत में एक भी मनुष्य नहीं है। फिर भी पूरे जीवन में दो बार वोट डाले थे। एक ओम प्रकाश कुनबी यही मंगरहा का है उसके लिए, और एक प्रमोद मिश्रा जी गांव का प्रधानी में चुनाव लड़े थे। ये मित्र के भाषा में बात कर रहे हैं, ये तो कोई उपदेशक नहीं है, सीधे अपना अनुभव बता रहे हैं। तो अहंकार, आसक्ति, इन दोनों के प्रभाव से अब यह वाणी प्रकट नहीं हो रही है। यह तो आपको सीताराम जी की मूर्ति समझ के मोहम्मद अली भैया हो रहा है। मोहम्मद अली भाई साथ में पढ़े थे प्राइमरी से लेके कक्षा आठ तक, अभी शिक्षा मित्र है कुसहा गांव में। ठीक, फिर तीसरा गुण है सतोगुण। इसमें भी सुख और ज्ञान का अभिमान होता है। तो आपका यह मित्र अभी के लिए जानकारी रख लें कि निष्काम रूपी अग्नि, योग अग्नि और ज्ञान अग्नि, तीनों अग्नि के द्वारा ज्ञान के अभिमान को भी ध्वस्त कर दिया। इसलिए आपका यह मित्र तीनों गुणों के बाहर आ गया, जो कि श्री शिव जी की कृपा है। इसमें अपना कोई पुरुषार्थ नहीं है। यह तीन गुण हो गए। तो आप परमात्मा का अनुभव करना चाहें तो आपको मात्र इतना करना है कि राग रोष ईर्ष्या मद मोह से मुक्त होकर के श्री शिव जी सबके हृदय के स्वामी हैं, यह भाव रख लेंगे, सेवक बन जाएंगे, बात बन जाएगी, जिसके लिए आप स्वतंत्र हैं। फिर इसमें तीन अवस्था है। आप सुन रहे हैं तो निश्चित है कि जाग रहे हैं, फिर सो जाएंगे, फिर सपना देखेंगे। आपके मित्र की बुद्धि इन तीनों अवस्थाओं के भी बाहर है। इसका अर्थ यह नहीं कि ये सोते जागते सपना नहीं, सपना तो नहीं है देखते, सोते जागते हैं, सपना नहीं, सपना उपना कुछ नहीं आता इनको, क्योंकि सभी कर्म ही ध्वस्त हो गए ना। एक एक कोशि शरीर तो कोशिकाओं का बना हुआ है और एक एक कोशिकाओं से जो भी सेवा इस जगत में हुआ सब भगवान को समर्पित हो गया। अब इनके इस रूप से, नाम से, काम से इस मन का कोई संबंध नहीं रहा। और जो भी मित्र इनको कभी सपने में भी प्रेम किए हो, इतना करे कि इनका किसी के ऊपर कोई एहसान का भार नहीं है। इन्होंने कभी भी किसी के लिए कुछ किया ही नहीं। यह किसी प्रकार से कटाक्ष नहीं है, ये वास्तविकता है, क्योंकि मनुष्य जो भी करता है उसका प्रतिफल उसको खुद मिलता है, तो वह अपने लिए ही किया। अब इस आपके मित्र के द्वारा निष्काम सेवा हर जगह हुआ है, तो प्रोफेसर प्रकाश के रूप में भी चरित्र किए हैं। इनके शुक्र से इस धरती पर कोई पुत्र या पुत्री उत्पन्न नहीं है, फिर भी यह पिता का चरित्र किए हैं, पति का चरित्र, विश्वास रूपी पिता पति का भी चरित्र कर चुके हैं।
और अब तो जगत में मात्र भक्ति का नाता है तो ठीक। तो ये तीन अवस्थाओं के बाहर एक चौथी अवस्था होती है जिसे तुरिया अवस्था कहते हैं। उस अवस्था में जाकर शोध हुआ तो अनुभव में आया कि किसी भी जीव का सीता राम जी से अलग अस्तित्व हो ही नहीं सकता। Because all the elements in this universe are unconscious in nature. यानी आकाश के अंदर जितने भी तत्व हैं सभी अचेतन हैं। चेतना का एक ही स्रोत है, वह है आपकी आत्मा, और वही है परमात्मा, वही है श्री राम जी। यह स्पष्ट ज्ञान रख ले आप। तो इन्होंने अपने कर्म से नाता तोड़ दिया, और फिर यह भगवान की नीति है कि जब सबका आप कल्याण ही सोचेंगे तो आपका कल्याण कौन करेगा। इसलिए इनको किसी बॉडीगार्ड की जरूरत नहीं है। धूप के सिटकुन का सीता जी एक घास का तिनका लेके रावण को ऐसे कर रही थी ना, इनको घास के तिनके की भी आवश्यकता नहीं रही। ठीक। तो तीन अव, तो वहां से जब अपने आत्मस्वरूप का अनुभव हो गया तो आपका यह मित्र इस ब्रह्मा जी के प्रपंच से अपना संबंध ही समाप्त कर लिया। अब तो सीधा सीधा सिद्धांत है कि शिव जी को छोड़कर यदि कोई भी धरती का प्राणी किसी से भी आशा का एक कच्चा धागा भी जोड़ेगा, उसका प्रेम अब आपका यह मित्र नहीं स्वीकार कर सकता। यह बात जानने के बाद यदि किसी मित्र को कोई जिज्ञासा आए तो अपना यूट्यूब पर कमेंट में लिख देगा, तो उसके हिसाब से जो भी उसका समाधान हो है दे दिया जाएगा। अब इनके कर्मों से इनको कुछ पाना रहा ही नहीं। ठीक। तो चूंकि ये सब शोध के निष्कर्ष हैं, इसमें किसी का दोष गुण से इनका कुछ लेना देना नहीं है कि बुद्धा ने मोहनी वृत्ति फैलाया, कि साईं मियाँ ने मोहनी वृत्ति फैलाया, कि मूसा मोहम्मद इब्राहिम ने क्रूरता की वृत्ति फैलाया, इनसे कुछ इनका लेना देना नहीं है। लेकिन एक भगवान का सेवक आप सीधे जान लें कि श्रीमद्भगवद्गीता पर एक शब्द का टिप्पणी करने के लिए एक श्वास में भी कल्पना नहीं कर सकता। यह शोध का निष्कर्ष है। अलग से वह बाइबिल, कुरान और गुरु ग्रंथ साहब क्या लिखेगा।
यह सब तो कामना के वशीभूत होकर के प्राणी कलयुग के प्रभाव से किए हैं। इसमें किसी का दोष नहीं है, यह युग का प्रभाव है। लेकिन जो अनुभव की बातें हैं वो आप जान लें, क्योंकि इस मार्ग पर चलकर धरती पर जितने भी संप्रदाय छह हजार वर्षों से फैले हैं या जितने भी मानव समाज का नेतृत्व करने के लिए राजनीतिक पार्टियां हैं ऑन this globe, पूरे पृथ्वी की बात हो रही है भैया, इस पर चलकर श्री राम जी की अनन्य भक्ति आप प्राप्त कोई नहीं कर सकता। ठीक, अगर किसी को लगता है कि उसके पास श्रद्धा का एक भी कण हो तो आकर के इनका गर्दन काट दे प्रमाणित करके, क्योंकि यह श्री शिव जी की प्रेरणा है, इसमें आपसे कुछ पाना रहा नहीं। इस धरती पर किसी से एक सिक्के की आमदनी हो जाए, इसकी कल्पना भी यह बुद्धि एक श्वास में नहीं कर सकती। एक श्वास में यह बुद्धि नहीं कर सकती, क्योंकि जगत में कुछ पाना ही नहीं रहा। यहाँ तक कि किसी ब्राह्मण के द्वारा इनको एक चावल का दाना भी पिंड दान के रूप में नहीं चाहिए। धीरज बच्ची, चल अब तीन ब्रह्म, ब्रह्मा विष्णु महेश जी, जैसा कि सब लोग जानते हैं, तो इसमें इनको ब्रह्मा विष्णु महेश जी का भी पद नहीं चाहिए, तो सभी पदों से मुक्त है। जन्म मरण का चक्र समाप्त हो गया। सभी धरती के नर नारी सीताराम जी की मूर्ति है। इसमें आपके मित्र को एक श्वास में भी संदेह नहीं है। यह श्री शिव जी की कृपा है कि आप का यह मित्र शोक, मोह, संदेह और भ्रम, इन चारों तत्व के बाहर, साम दाम दंड भेद के बाहर, जन्म मरण के चक्र के से बाहर, राग रोष ईर्षा मदमोह से बाहर, तो जो बाहर रहेगा वही न निकालेगा भैया। इसलिए यही बताना था। बताना था का अर्थ प्रयोजन नहीं है, भगवान की प्रेरणा है कि प्रभु साफ साफ कहे हैं कि ब्राह्मण की उत्पत्ति मेरे मुख से हुई है, और श्रीमद्भगवद्गीता तो भगवान के मुख से उत्पन्न है, ये तो आप सभी जानते हैं। तो श्रीमद्भगवद्गीता और ब्राह्मण दोनों का प्रभाव एक होना चाहिए।
श्रीमद्भगवद्गीता जीव को मोह का दलदल पार करा देती है। वैसे इस धरती पर वैसा ब्राह्मण जिसका संग करने से आप मोह का दलदल पार कर दे, वही तो ब्राह्मण है, नहीं तो इनके बुद्धि में वह ब्राह्मण कुल में उत्पन्न है, लेकिन ब्राह्मण का तत्व। और अभी तो धरती पर एक भी ब्राह्मण ब्राह्मण का एक तत्व धारण करने में समर्थ नहीं है। भाई, गुस्सा करने की आवश्यकता नहीं है। अगर किसी को लगता है तो प्रमाणित करके गर्दन काट सकता है, इसको बार बार क्या कहें? साफ साफ है, अनुभव की बात है, क्योंकि सत्य तो ब्राह्मण का मूल धर्म ही है। और आज के पंडित लोग जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे शादी कराते हैं कि दो हज़ार रुपया लगेगा तभी मैं आपकी शादी कराऊंगा। तो चाहे वह एक बेस्या कॉन्ट्रैक्ट करे, चाहे वह ब्राह्मण करे, दोनों की बराबर वैल्यू। ठीक। तो जो आत्मा आपके अंदर है वही आत्मा हर रूप में है। जैसे एक ही आकाश हर रूप में है, वैसे एक ही आत्मा हर रूप में है। इच्छाचारिता और निष्काम भाव दो भाग यहाँ से होते हैं। जहाँ इच्छाचारिता है तो यह आसुरी वृत्ति आपको नीचे ही ले जाएगी, और जहाँ निष्काम भाव है वहीं से मनुष्य का जीवन शुरू होता है। तो आत्मनित्य दर्शनम यह आपके मित्र की अवस्था है, और उस आत्मा को सम्मान है, और निजी इच्छा या किसी पराये के इच्छा का यहाँ पर कुछ लेना देना नहीं है। तो तीन गुण, तीन अवस्था, तीन ब्रह्म के बाहर नित्य धाम में यह बुद्धि स्थिर है। अब इस जगत में कोई प्रयोजन रहा नहीं। स्त्री और स्वर्ण के दर्शन से यह बुद्धि मुक्त हो चुकी है, इसलिए जगत में कोई भी स्त्री इनके दर्शन की कामना मनोरथ अपने बुद्धि में न रखे, क्योंकि ब्रह्मा विष्णु महेश जी भी वह दर्शन नहीं करा सकते। वैसे कोई जबरदस्ती आ जाएगा तो माता जी प्रणाम तो कर ही देंगे, <laughs> लेकिन हाँ, जगत अगर सहयोग करना चाहे तो कोई स्त्री यहाँ पर कभी, क्योंकि चौथे अध्याय के सत्रहवें श्लोक में प्रभु स्पष्ट कर चुके हैं कि साधु भाव के लिए स्त्री और स्वर्ण का दर्शन निषिद्ध है, क्योंकि इनका दर्शन भी पाप बुद्धि में प्रवेश करा देता है।
ठीक। तो अपने ही आत्मा के समान सबकी आत्मा को समझेंगे, तभी आप मनुष्य का जीवन शुरू कर सकते हैं। यह गणेश जी का ज्ञान है और गणेश ही जी को समर्पित है। बाकी इस ज्ञान से इनको कोई सपने में भी एक श्वास में माने, एक गेहूँ का दाना दे दे या एक सिक्का दे दे, इसकी कल्पना इस बुद्धि में नहीं है। तो मित्र, आपके मित्र के भाव से एक मनुष्य का जीवन तभी शुरू आप कर सकते हैं जब बीनु छल विश्व नाथ पद नेहू, राम भगति कर लक्षण एहू। सबके अंदर अनुमंता रूप से श्री शिव जी निवास कर रहे हैं, ऐसा भाव आप रख लें, इसमें आपका कोई भी संबंधी सहयोग करने वाला नहीं है। यह क्रिया हर जीव को स्वतः करना पड़ता है और जगत में ऐसा कोई संप्रदाय नहीं है जो कि यह भाव प्रदान कर सके। इसलिए प्रयोजन के बाहर रहते हुए भी अब आपके यह मित्र, यह सब भाव जो भगवत प्रेरणा है आपके सामने रख दे रहा है। सबका कल्याण हो। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।